किसान साथियो नमस्कार स्वागत है आप सुरी का एक और नई वीडियो में किसान साथियो आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे महा सकती साली बी जुपचार के बारे में बात करेंगे जो की दो महासक्तिसाली फंगी साइड तथा एक महासक्तिसाली खीट नासक के मिसरन से बनाया गया है जी हाँ किसान भाव्यों आज इस वीडियो में हम एक एसे बी जुपचार दवाई के बारे में बात करेंगे जिसमें दो फफुन ना सकता एक कीट ना सकता मिसरन है हम बात कर रहे हैं बेस टेग्रोलाइफ कम्पनी के वारडन बी जुपचार की जिसमें तीन टेक्निकल दिये गए हैं जिसमें से पहला टेक्निकल है एजोक्स्ट्रोविन 5% तथा दूसरे टेक्निकल का नाम है थावफिनाइड मेथाईल 11.25% और तीसरे टेक्निकल का नाम है थावफिनाइड मेथाईल 25% यह तीनों ही पावरफुल टेक्निकल है किसान भाईयो अगर आप भी बी जुपचार के लिए एक नई दवाई खोज कर रहे हैं तो आप बेस्ट एग्रो लाइफ के वारडन भी जुपचार का इस्तमाल कर सकते हैं इसमें फंगिसाइड तो इंसेक्सेड दोनों का मिस्रण है अगर आप इनी टेक्निकल में किसी अधर कंपनी का भी जुपचार लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं जैसे स्वाल कंपनी का केस्केड, यूपील कंपनी का इलेक्ट्रोन तथा कई कंपनियों की प्रोड़क्ट अलग-अलग नाम से दिये जाते हैं आप उन सभी का भी इस्तमाल कर सकते हैं किसान साथी अगर भविश्य में आप अपने फसल को सही सलामत देखना चाहते हैं तो आपको शुरुआत उसके बीजुपचार सही कंपनी पड़ेगी और उसके लिए आपको उच्च क्वालिटी का बीजुपचार खरिबना पड़ेगा अगर आप बेश्टगर लाइफ के वार्डन से बीजुपचार करेंगे तो आपको क्या खरिलाब होगा उसके बारे में बाग करते हैं पहली बात इसमें फंगी साइड होने के कारण बीज में फंगस नहीं लगेगी जिसके कारण वह फड़ेगा नहीं तथा उसमें किसी भी प्रकार की फंगस नहीं लगेगी और सीधी सी बात है अगर फंगस नहीं लगेगी तो पोधा सही सलामत चलेगा दुसरी बात इससे बीजुपचार करने से पोधे के उक्सुख होने की समस्य से भी निप्टा जा सकता है तिसरी और महरत्यपुर्ण बात यह है कि इसमें एक इंसेक्टिसाइड होने के कारण यह जड में कीडों को भी कंट्रोल करता है तथा पोधे के उगने के बाद 15-20 दिन तक वह मच्चरों को भी कंट्रोल करेगा अब बात करें बेस्टेग्रोलाइफ कंपनी के वार्डन के प्राइज की तो यह एक लिटर पेकिंग में 18-100 रुपे में मार्केट में अवेलेबल हो जाता है चाथा 400 ml की पेकिंग में 900 रूपे में और 200 ml की पेकिंग में 400 रूपे में मार्केट में अवेलेबल हो जाता है अब बात करें इसके डोज की यह बीज उप्चार के माध्यम से 2 ग्राम प्रती किलो बीच पर जाता है यानि एक ग्विंटल बीच पर 200 ml वार्डन का इस्तेमाल आप कर सकते हैं अब बात करते हैं बीज उप्चा ना करने के साइड इफेक्ट की अगर आप बीज उप्चा नहीं करते हैं जो की फंगर सता कीटो के कारण भी हो सकती है किसान साथियो आज की इस वीडियो में इतनी जानकारी अगर आपको इस बीज उप्चार के बारे में और अधिक जानकारी लेनी हो तो आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन को चेक कर सकते हैं मैंने इसकी संपूर जानकारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे रखी है तो आप हहाँ पर देख सकते हैं अगर आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें तो चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद उस गंटी के निसाम को ज़रूर दबाए जिससे आपको हमारी वीडियो की जिन नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहेगी मिलते हैं आप से नई वीडियो में नई जानकर एक सब तब तक के लिए जैहिन जै भारत